इक उनका सत्य नाम करता परिख निर्वो निर्वे अकाल मूरित अजुनी सेवं गुर्पर साथ जब आदि सच जोगादि सच है भी सच नौनिक गोसी भी सच तुद आगे अरदास हमारी जियो पिंड सब तेरा कोह नानिक सब तेरी वड्याई कोई नाओ न जाने मेरा एसी देया करो महराज नाम न विसरे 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 एसी देया करो महराज नाम न विसरे नाम न विसरे नाम न विसरे विन तुद होर जे मंगना विन तुद होर जे मंगना सिरदप्खां के दुख सिरदप्खां के दुख सिरदप्खां के दुख देहे नाम संतो किया उत्रे मन की भुख पुत्रे मन की भुख नाम नाविसरे ऐसी देया करो महाराज नाम नाविसरे नाम नाविसरे नाम नाविसरे राज नाम नाविसरे नाम नाविसरे राज नाम नाविसरे नाम नाविसरे नाम नाविसरे विस्र नहीं दातार अपना नाम देगो अपना नाम देगो गुण गावा दिन रात गुण गावा दिन रात नानिक चाओ एहो नानिक चाओ एहो नानक जाओ एओ, नानक जाओ एओ, नाम नाविसरे, ऐसी दया करो महराज नाम नाविसरे, नाम नाविसरे, ऐसी दया करो महराज सारे जेपो एसी दया करो महराज नाम नाविसरे नाम नाविसरे नाम नाविसरे नाविसरे नाम नाविसरे Vaheguru, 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 Vaheguru Vaheguru, Vaheguru, Vaheguru वाए गुरू, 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 व एसी देया करो महाराज नाम नाविसरे एसी देया करो महाराज नाम नाविसरे नाम नाविसरे एसी देया देया करो महाराज नाम ना विसरे वोले सुरहे, सुरा कर, सुर्भि आता साथ संगित सब मिल के करो अरदास और कहो गुरु नानिक सह्व ऐसी दया करो महाराज नाम ना विसर दुनिया के काम बेशक विसर जाए क्योंकि आपका बचन है भाई परापत मानुख दे हुरिया गोबिंद मिलन की यहो तेरी बरिया अवर काज तेरे किते न काम मिल साथ संगत भाजे केवल नाम तो गुरु देव किरपा करें हमारे सब पे गुरु नानिक सह्व जी के खजाने में सबसे कीमती दाथ जो है न वो नाम की दाथ है और जितनी दाथे हैं न वो सब छोटी है नाम की आगे साथ संगत जपो सिरी फिर जपो सिरी कई वेरी हम दुनिया का सामान कठा करने के लिए अपनी सारी उमर गवा देते हैं पर जब अंत समा आता है हमें सिर्फ अफसोस ही ले जाता है किस बात का कि जिस दुनिया के सामान को मैंने इकठा किया अब मेरा अंत हो रहा है जितना जोड़ा धन जितने बनाए मकान जितना बड़ा किया परिवार अब कोई भी मेरे साथ नहीं जा रहा आगे प्यार से बोलो सिर्फ जह मात पिता सुत मीत ना भाई मन उहा नाम तेरे संग सहाई हम रोज भक्ती करते हैं सेवा शिमर्न भी करते हैं इष्ट अराधना भी करते हैं किर्टन भी करते हैं पर हम जब यह सब कुछ कर्म कांड करके प्रभु की शर्ण में आते हैं ना तो दुनिया की चीजें मांग लेते हैं प्यार से बोलो सिरी हम पाठ भी कर रहे होते हैं ना तो पीछे मनों कामना यही होती है कि पुत्र प्राप्ति हो जाए किसी को है पुत्र की नौकरी लग जाए किसी को चिंता है बच्चों की शादी हो जाए प्यार से बोलो सिरी नाम जपने के पीछे भी कामना है गुरुदेव कहते हैं फिर आश रखनी है तो छोटी क्यों रखे, फिर बड़ी आस रखे, ने, जी राजे के पास जाएं, राजा खुश हो जाए सेवा पे, तो राजा को क्या बोलें, माराज जी एक घास का गड़ा दे दो, प्यार से बोलो सिरी, राजा के पास गए हो राजा खुश हुआ है तो क्या मांगोगे कपड़े दे दियो नहीं बाबा जी बोलते थे जे राजा खुश हुआ है सेवा सिम्रन पे तो उससे क्या मांगे हीरा मांग ले हीरे में खांड की बोरियां भी है गी के पीपे भी है बजाजी के थान भी हैं हीराई क्यों नहों मांग ले तो जे रब खुश होया है गुरू खुश होया है तो दुनिया की चीजें क्यों मांगता है बोल साध्गृर जी जे खुश होये हो अपने नाम की दाढ़ बक्षते प्यार से बोलो सिरी अब कोई कवे जी मैं था धन मांगने आया था आप बोलते हो नाम की दाथ बाबा जी बोलते थे तोड़ तक दा टिकट ले लो न गाड़ी में बैठने तक तोड़ तक का टिकट जहां तक गाड़ी ने जाना है बीच के स्टेशन अपने आप आ जाएंगे अब एमदाबाद से दिली किसी ने जाना है एमदाबाद से अमरिसर जाना है किसी ने एमदाबाद से अमरिसर की टिकट बना के गाड़ी में बेठ जाए बीच के स्टेशनों की टिकट नहीं लेनी परते प्यार से बोलो सिरी वो बीची आ गया इसे तरह तोड तक का टिकट है आखरी स्टेशन तक का टिकट वो कौन सा आखरी स्टेशन नाम गुरुजी नाम दीदात बक्षिव पर हमारी बिर्ती है हम दुनियावी पदार्थ मागते है एक राजा शिकार खेलने गया गर्मियों की रूत थी उसके जो जितने वजीर, मंत्री, एहल, कार थे वो पीछे छूट गए राजा घोड़ा भगाते आगे गया आगे गया बड़ी प्यास लगी कहीं पानी का प्रबंध नहीं एक लकड़ हारा लकड़ियां काट रहा था राजे ने कहा भाई तुमारे पास पानी है मुझे प्यास लगी हाँ मेरे पास पानी है मैं घर से चला था मशक में, कूनी में पानी लेके आया हूँ ठंडा पानी, राजा ने कहा पिला भी राजा को पानी पिलाया राजा के प्रान बचे जल जीवन है प्यार से बोलो सिरी पाणी तब ही तो गुरुदेव ने गुरुग्रेंशाब में बोला पमन गुरु पाणी पिता पमन जो है ना हवा जो है ये गुरु है पाणी है पिता है अब माराइश संसु जान सिंग जी एक बचिन करते थे दस ग्राम का लोए का सिक्का पानी में फैंक दीजिए ना तो वो डूब जाता है पर इतने इतने बड़े समुन्दरी जहाज पानी पे चलते हैं लकडी के वो नहीं डूबते प्यार से बोलो सिरी एक एक जहाज का पता है कितना वजन होता है और फिर उसके ओपर कितने क्विंटल उन्होंने तनों के साफ से समान लदा होता है पर वो पानी में नहीं डूबता एक रुपे का सिक्का या उसे भी छोटा डाल दे वो पानी में डूबता है भला क्यों प्यार से बोलो सिरी तो मांपुर के बोलते थे पाले की लज्जा पाले की लज्जा लकडी क्यों नहीं डूबती पानी में क्योंके पानी ने उसको पाला है जब बीज डालते हो पोधे में बनाने के लिए पेड़ बनाने के लिए तो उसकी जड़ों में हम रोज पानी देते हैं पानी पालता है उस ब्रिक्ष जब बनता है वो लकड़ी कटके जब नौका बनती है हजारों जात्रियों को रोज पार करती है प्यार से बोलो सिरी लखड क्यों नहीं डूबती क्योंके पानी ने उसको पाल के बढ़ा किया इसे तरह सिख जो नाम जपने वाला है गुरु वाला है जिसका सत्गुरु है और सत्गुरु का नाम लेके वो स्मृरन कर रहा है तो कभी भी सत्गुरु अपने सिख को संसार रूपी भाउ सागर में डूबने नहीं देते, बचा लेते हैं। प्यार से बोलो सिरी। वो लकड़ी काट रहा था, राजे को प्यास लगी, लकड़ हारे ने जल पिलाया, राजे के प्राण बचे जल जीवन है। राजे ने अपनी बहुत कीमती अंगुठी उतारी लकड़ हारे को दी तब तक वजीर एहल कार नौकर आ गए राजे ने कहा इस तुमने मेरे प्राण बचाये हैं ये मेरी अंगुठी रखो निशानी के तोर पे कभी कुछ चाहिए हो ना मेरे महलों में आना मेरे राज दरबार में आना मुँ मांगा ही नाम दूँगा प्यार से बोलो सिरी कुछ मांगना है तो मांगो लकड़ हारा बोला माराज ये खुश हुए हो ना तो अपने यहां के बन अधिकारी को बोल दो मुझे थोड़ी सी लकड़ियां रोज काटने दिया करे अरे राजा ने का मांगा भी तो क्या थोड़ी लकड़ियां ही काटने दे चलो जो मेरा शेहर के अंदर बड़ा बगीचा है ना चंदन के जहां बूटे लगे हैं चंदन के सबसे कीमती लकड़ी होती है चंदन के जब कोई बड़ा महापुर्क संत यह कोई अभी जो वहां के नेता गुजरते हैं उनको चंदन की लकड़ियों से संसकार किया जाती है प्यार से बूलो बड़ी कीमती लकड़ी तो चंदन की लकड़ियों का मेरा बाग है शेहर के अंदर तुम लकड़ियां काटने की क्या बोलते हो जाओ सारा बाग ही तुम्हारे नाम लिख दिया जेवड आप तेवड तेरी दाद तुम थोड़ी बहुत लकड़ियां काटने के लिए बोलते थे ना जाओ सारा बाग तुम्हारे नाम लिखा वो बिचारे को बाग का पटा लिख दिया राजे ने सारे बाग का मालिक बना दिया अब लकड हारे को अकल कहा बिचारे का वो रोज चंदन की लकडियां को काटे जलाए और कोईले करके बजार में बेच दे रोज दो चार पे मिल जाए सारा ही उन्हें बाग चंदन का काट के लकडियां काट के जला के कोईले करके बेच दिया थोड़ी सी दस पंदरां किलो रह गई लकड़ी उन्हें क्या चलो इसको क्या जलाना कोईले करना बजार में ऐसे ही बेच दियू लाया आगे वापारी खड़ा था उने क्या भी ये चंधन की लकड़ी लकती है खशबू दूर से आ रही है बोला हाँ बोला मुझे देोगे ये लकड़ी थोड़ी सी बोला क्या दोगे इसका उने क्या चलो एक रुपईया दो रुपईया दे देगा सस्ता जमाना था उसने का पांच सो रुपईया दूँगा एक लकडी का वो सुनके हरान हो गया वही मैं रोज लकड़ियां काटके कोहले करके बेचता रहा अठनी या रुपईया मिलता था ये पांच सो रुपई जोटी सी लकड़ी का दे रहा ने क्या मखवल करते हैं मेरे साथ भाई ने क्या है पांच सो के हजार देता हूँ भाई आप तो दे दो अब वह चकर में पड़ गया बोला सच बोलते हो उने क्या ये लो हजार प्या हजार की थैली दी वह थोड़ी सी लकड़ी ले ली वो जिसका भाग था ना लकड हरे का जो लकडी बेचने हाँ वो हजार रपे की थेली लेना भूल गिया रोने लगा जूर जूर से वो कहता है रो क्यों रहा है रो क्यों रहा है उसने का तू थोड़ी सी लकडी की قीमت हजार रॉपया ये तो मुझे आज पता लगी मेरा तो पूरा बाग था मैंने जला के कोईले करके कोडियों के भाव बेच दिया कोडियों के भाव बेच दिया अब ये है दिरिश्टांत इसमें परमारत क्या है गुर्देव कहते है ये शरीर भी तेरा एक सुन्दर भाग है चंदन का भाग है जिसमें स्वासों रूपी पुझी अमोलक पुझी पर मात्मा ने डाली और तुने चोबी हजार रोज स्वास कोडियों के भाव बेच दिये एक स्वास से भी नहीं जपा सतना शरीर सारे ही कोईले करके बेच दिये कोडियों के भाव स्वास भाई कभी ख्याल किया ये तो किसी को पूरन संथ से पूछो ना बाबा नन सिंधी जैसे वो बताएंगे एक एक स्वास का एक गड़ी की इतनी कीमत है हम तो ऐसे ही करके सारा दिन कभी अख़बार पढ़के कभी दुकान पे बेटके कभी गपे मारके कभी सेर सपटे करके कहीं कहीं जा कि हम घंटों बेटे रहें कप शप में समा गुजार देते हैं पर बो कई सरसंग में आके दस मिंट नाम जप लेना बोलता है भगवान बुलाएंगे तो आएंगे प्यार से बुलो सिरी वो तो रोज बुलाता है तो जही अपने पिता के पास बेटने का टाइम नहीं है प्यार से बुलो सिरी किसी के घर में उसके बुढ़े माँ बाप हो ना बेटे को फुरसत नहीं होती कि बाप के कमरे में जा के बेटे थोड़ी देर मां के चरन दबाए है क्यों मां बाप ने वसीयत में पहले ही सब कुछ इसके नाम लिख दिया अब क्या जुरूरत है उनकी प्यार से बोलो सिरी अब बहु क्या सेवा करे ये बाप न लिखता न तब फिर रोज आगे बाप के चरन दबाता कहीं दूसरे बेटे के नाम बसीयत न कर दे प्यार से बोलो सिरी तो हमने भी गुरुदेव से सोजतिया में मिल गया मकान मिल गया घरवाली मिल गई बचे हो गए बेंक बेलंस बन गया दुकान बढ़िया चल रही है अब गुरुजी के पास कौन जाए रोज दोज वो भी कोई खाली सोड़ी बेटे है प्यार से बोलो सिरी तो साथ सिंगित शुक्राना करा करो शुक्राना करा करो हर स्वास में गुरुदेव का शुक्राना करो धन गुरु नानिक पाद्शा कहते है हम आदमी हाँ एक दमी मौलत मौत ना जाए जो स्वास लिया है पता नहीं अगला स्वास परमात्मा लेने देता है के नहीं देता है प्यार से बोलो सिरी अंकार ना कर अरदास कर सदा निमरता में रह सुबा हो तब भी कहा कर हे गुरु नानिक तेरा शुक्राना है रात सुख से गुजरी है प्यार से बोलो सिरी रात सुख से गुजरी है वो भी हैं जो रात हस्पतालों में पड़े हुए एक घंटा तो जा के देखो रात को हस्पताल में राजी बंदा निरोगी बंदा एक घंटा रात को हस्पताल में नहीं खड़ा हो सकता वो भी हैं जो राते हस्पतालों में गुजार रहे तबी धन बाबा नन सिंधी बचन करते थे जो रातें गुरु नानक की याद में अपने गुरु की याद में गुजारेंगे जाद के उनको कभी भी हस्पतालों में रातें नहीं गुजारनी पढ़ेंगे जिनको गुरु नानिक ने मोटरें दिये ना ये संतों का बचन है जे उनकी मोटरें उनके परिवार उनकी गाड़ियां सत्संग में आती रहेंगी उनकी मोटरें कभी भी डाक्टर के दरवाजे पर नहीं जाएंगे प्यार से बोलो सिरी ये रोग चिमरते ही तब हैं जम्हें हमें नाम भी सर जाता है तो आओ आज अरदास करें पहले गरीब निवाज किरपा करो इतना कुछ आपने दिया है जिसका कोई अंत नहीं हम तो वही हैं ना साइकल के लायक नहीं थे आपने मोटरें बक्ष दी हैं प्यार से बोलो सिरी जुग्य के लायक नहीं सुन्दर मकान महल बक्ष दी हैं प्यार से बोलो सिरी वो इह ना घर में पंक्हा लगाने के पेसे नहीं थे एर कंडिशन लगे हुए एक बारी तो कहा देओ हे मेरे सत्गरु शुकराना सत्गर तेरा स्थुकराना आज भी तेरा शुकराना कल भी तेरा शुकराना आज आज भी तेरा शुकराना रोज रोज तेरा शुकराना शुक्राना शुकराना सत्तिनाम वय गुरू Sati Naam Vai Guru Shukrana Shukrana हर सुभा तेरा शुकराना हर साम तेरा शुकराना हर शुकराना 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 हर शुकराना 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 हर सुभा तेरा शुक्राना हर शाम तेरा शुक्राना मेरे साथ गुरू हर शाम तेरा शुक्राना हर रात तेरा शुक्राना साथ गुरू तेरा शुक्राना शुक्राना तेरा शुक्राना तेरा शुक्राना सती नम वैगुरू सती नम वैगुरू वाई गुरू, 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 व सट्धिनाम व्यगुरू शक्राना तेरा शक्राना व्यगुरू शक्राना घडिया घडिया तेरा शुक्राना पल पल तेरा शुक्राना घडिया घडिया तेरा शुक्राना पल तेरा शुक्राना गड़िया घड़िया तेरा शुक्राणा पल पल तेरा शुक्राणा स्वास्वास्थ तेरा शुक्राणा शुक्राणा तेरा शुक्राणा वाई गुरू जी है सत्गुर तेरा शुक्राना आज भी तेरा शुक्राना कल भी तेरा शुक्राना रोज रोज तेरा शुक्राना सत्गुर तेरा शुक्राना शुक्राना तेरा शुक्राना धनी गुरु नानिक धनी गुरु नानिक साथ सेंगित जपो शिरी कई बारी हमारी मनमर जी का काम ना हो ना तो हम गुरु से भी नराज हो जाते हैं प्यार से बोलो शिरी के गुरु ने हमारा काम ही बिगाड दिया अब ये तो गुरु जी को पता है न कौन सा काम बिगाडने में तेरा आगे कौन सा काम सबरने वाला है प्यार से बोलो शिरी धन गुरु नानिक सैव जी एक नगरी में आये कहा मरदानिया वो सामने जो छोटी थी जोपड़ी नजर आ रही है न जा उदर एक हमारा प्यारा रहता है सिख्र उसको बोल जाके गुरु नानिक जी आये हैं प्यार से बोलो शिरी मरदाने जब जाके उसको खबर की वो बड़ा खुश हो सारे परिवार को लेके आया बाबा तेरी दियुई जोपड़ी है तू चरन पाफ जे महल देता तो वहां भी तुझे ही ठेराता पर आज तो जोपड़ी का मालिक हो गुरु नानिक जी जाके उसकी जोपड़ी में रात को ठेरे मरदाने यहां कीरतन कर जिस घर में कीरतन होता है न वो घर बैकूंठ बन जाता है प्यार से बोलो शिरी जिन घरों में अमरित वेले उठके बाणी का पाठ होता है वो घर स्वर्ग बन जाता है उस घर में रेने वाले देवते बन जाते हैं प्यार से बोलो शिरी मरदानिया कीरतन का उस सारा ही परिवार बेठ गया कीरतन होने लगा जिस किसी ने सुना नगरवार्शियों ने गुरु नानिक जी आए हैं सब दोड़ते आए दर्शन करने जैसे आज आप आए हो गुरु गुरंट साब जी का दर्शन कर रहे हो प्यार से बोलो धन गुरु नानिक फिर बोलो धन गुरु नानिक आपकी रस्तना पवितर होएगी मेरे कान पवितर हो जाएंगे कैदियो धन गुरु नानिक रात को कीर्तन हुआ सारी रात अमरत्वेले लंगर पका सबने भोजन किया गुरु नानिक पाथ्षा की मेर बड़ी बाबा कहने लगा चल मरदाने आप चलें अगले स्टेशन पे प्यार से बोलो सिरी हम तो बदल हैं बदलों ने कभी एमदाबाद ने बसने कभी बड़ोदा कभी दिली प्यार से बोलो सिरी पर जहां जाते हैं ना बदल बरसते हैं सूकी धर्तियां भी हरी हो जाती है सुकी धर्थिया चल मरदानी अगले पड़ाओ पे चले सद बचन मरदानी अपनी रबाब कठी की समान कठा किया बाबा थोड़ा आगे निकल गया मरदाना जब पहुँचा तो गुरु नानकी ने कहा जाओ उसकी जिस जोपड़ी में रात गुजारा न कीरतन किया उसकी जोपड़ी को गिरा के आजाओ अरे बाबा जिसने रात थेराया उसकी जोपड़ी गिरा दे है बोला हुकम मानो चार बांसों पी तो विचारे की जोपड़ी खड़ी थी जाके चारो बाज़ कीच दिये सारी बिचारी की जोपड़ी तूट गई प्यार से बोलो सिरी मरदाना कहने लगा भाई गुष्णा मत मनाना मेरे गुरु जीने का जोपड़ी गिरा दे उने कै अच्छा गुरु जीने का गुरु नाने की ना रहती सेती भी तिरपाल उसने भाड़ दी प्यार से बोलो सिरी ये गुरु नानक की मर्जी जो अपड़ी गिराने में तो उसकी मर्जी चल मरदानिया चलिये आगया अब उसने मजूर तो लगा नहीं सकता था पेसे नहीं थे परिवार के इसारे दुबारा शुरू हो गए ल प्रफिर्तन करके गए थे वहां जब धरती पुटी तांदेग मोरांदी पई सोने की मोरांदी ओए-खोई-खोई-बरतन निकला है अब तो फस कलाज बंगला बना दिया बंगले एरिया में जैसे बने हैं प्यार से बोलो सिरी गोविन धाम बने जैसे बढ़िया बंगला बना दिया धनिगुरु नानिक पाच्छा कुछ वर्ष्यों बाद फिर उदर आये मरदाने ने का बाबाए पिछली बार एक सिख ने ठराया था घर जिसकी जोपड़ी तुने तोड़ दी थी अब वो दुबारा नहीं ठराएगा हम चार से बोली इसी जो विचारा रात ठे लावें सेवा खरे जाने वकत उसकी जोपड़ी तोड़ देवें अगली बार्य उसने हमको ठ्हराना है कोई मरदाने आ जा का घर सामने कौन सा बाबा बुला वो बड़ा बंगला जो बना खरान हो गया बाबा उसकी तो जोपड़ी थी बुला जोपड़ी नहीं अब बंगले वाला बन गया है जार से बुलू सिरी इस नगरी का सबसे बड़ा सेट यहीं है अब जब मरदाना जी गए कहने बई गुरु नानिक जी आए बुलाने गया वो साथ संगित हमारे वर्गा होता तो शैध दरवाजाई बंद कर देता गुरु नानिक कहीं मांगने ना जाया फिर मकान किराने उसने सुना गुरु नानिक जी आगए सारे परिवार को रगरवासियों को लेके गुरु नानिक का शुकराना करण पहुंच गिया बाबा तुने भिखारी को राजा बनाया तुने कंगले को पाज़ा बनाया चल मेरे मालिक तुने महल वक्षे जोपड़ी से चरन पा धन गुरु नानिक सहब आये सोने आसन पे बिठाया कीर्तन हो रहे है सारी संगत जुड़ी है ये गुरु का सेख संगत के जोड़ों में खड़ा है सेवा कर रहे है प्यार से बोलो सिरी जोड़ों मिच खिलोता है ते की केंदे है गुरु नानिक शुकराना तेरा शुकराना मन से शुकराना कर दे पारे जिनकी नई मकान बने उनके भी बन जाएंगे जिनके उपर करजे हैं मिट जाएंगे जिनके बच्चियां दे कारज नहीं हो रहें उनके कारज हो जाएंगे प्यार से बोलो सिरी क्योंकि पहले जो है न शुक्रान न करया कर हम पहले आके शक्याद करते हैं ये नहीं दिया मुझे प्यार से बोलो सिरी मेरे भाई को दे दिया प्रोसी को दे दिया पहले शुकराना कर मालिक साइकल लायक नहीं था स्कूटर दे दिया तुने स्कूटर का शुकराना नहीं कर रहा है मोटर मांगने आ गया प्यार से बोलो सिरी तब शुकराना करो पहले जो मिल गया है शुकराना नहीं मिलिया, सबर करो लाइन में खड़े हो बारी आएगी, प्यार से बोलो सिरी हर मंदर से आप जाते हैं नो कितनी बड़ी लाइन लगी होती है पर कमाल की बात है पावे कितनी संगत खड़ी हो दर्शन सभी को होते हैं प्यार से बोलो सिरी दर्चन सबीको और भावनावाले जोलियां भी भरके आते हैं क्योंकि गुरुननक का दर्ख है गुरुननक का दर्ख है किस्वत सलाव तेरी नम मन वसाए क्या नाही घर तेरे क्या नाही घर तेरे बड़ु जी क्या नाही घर तेरे क्या नाही घर तेरे क्या दर्ख है क्या नाही घर तेरे नाही घर तेरे बोलो बाहर तुरु बाहर तुरु बाहर तुरु नाम जिन के मन वसाए वाजे शब्द गने रे सारे बोलो नाही घर तेरे पान वसे शार पड़े सब्द गने तेरे कहिना निके सचे साहिब क्या नाही घर तेरे क्या नाही घर तेरे क्या नाही घर तेरे वै दुरु जी क्या नाही घर तेरे जो मंगे ठाकरी अपने ते जो मंगे ठाकरी अपने ते सोई सोई दे वै सोई सोई दे वै नानिक दास मुख ते जो बोले नानिक दास मुख ते जो बोले या उंगा सच हो वै इगा उंगा सच हो वै क्या नाही घर तेरे क्या नाही घर तेरे सारे करपाते क्या नाही घर तेरे जो मिल गया उसका शुकराना करो अखो गुरु नानिक तेरा शुकर है यह मेरे साथ गुरु तेरा शुकराना है प्यार से बोलो सिरी जो नहीं मिला उसका सबर करो लाइन में लगे रहो मिलेगा प्यार से बोलो सिरी दाता है वो इतने उसके बड़े खजाने हैं आज तक उसके दर्वार से भावना वाला कोई मंगता खाली नहीं किया धन बाबा नन सिंग जी बचन करते थे अपने सत्गुरू के दर्वार में जब भी आओ भावना की जोली लेके आओ जितनी जोली लेके आओगे बड़ी उतनी दातें गुरू से लेके जाओगे बीबी सुलखनी गुरू हरगोविन सहीब जी से एक पुत्र मांगने आई बाबा एक पुत्र गुरू जी ने पहले तो लोटा दिया हूँ तेरे भागां मिच है ही नहीं दूजे दिन फिर आई भ गुरू एक पुत्र की दात माई तु कल वाली है ना तेरे भागां मिच है इनी कर्मों में है ने फिर क्यों आ गई लेने भाई गुरुदास ने समझा दिया क्या देना साथ गुरू जे पहले भागों में नहीं लिखा तो अब लिख दीजिए प्यार से बोलो सिरी तुही लिखने वाला है तुही मेटने वाला है तुही बनाने वाला है तुही बिगाडने वाला है प्यार से बोलो सिरी तेरे से नहीं मांगें दे किसे मांगें बोली मेरे सद्गुरु जी पहले नहीं लिखा न तो अब लिख दीजिए सत्गुरु हस के कहने लगे कल तो तुने ये बात नहीं बोली बाई साथ बाई गुर्दास की तरफ देखके सत्गुरु बोले बाई साथ कहीं ये जुकती आपने तो नहीं बता दी माराजी तो फिर आपके दर्वार से कोई खाली जाए ये आपको लाज होगी न फिर प्यार से बोलो सिरी तब मेरे सद्गरु हच के क्याने लगे लिया माई फिर कागज कलम लिया लिख देवा माराजी विश्वास नहीं करती बोल पे लिख के दे जाओ ला फिर कागज कलम लिख देवा अब कागज काहां कलम काहां कोई पड़े लिखे लोग तो थे नहीं प्यादा गाओं पिंडों में अभी भी बहुत पढ़ाई की कमी है यार से बोलो सिरी उस वकत की बात घड़े की ठीकरी पड़ी थी तूटी उए घड़ा तूटा ठीक लोग मराजी सी पर लिख दीजिए का गई तो है नहीं अब कहां से कौपी लेकर आऊं पैन कहां से लाऊं लिखें किस से बोलो मराजी आपके बठे में तीर पड़ा है ना तीर की नोक से लिख दीजिए एक ही लिख दीजिए जाए शदगोर जी हस पड़े भावना वाली है एक लिखने लगे न तो गुरु जी ने साथ लिख दीए प्यार से बोलो सीरी आज कल की माईया तो नहीं कहती है एक ही बहुत है प्यार से बोलो सी थी पहले וाली थी पहले ता वेड़ा भरीया होए बचियाना क्या बात है भाईयों के बच्चे चाचे ताउ के बच्चे एक ही वेड़े में खेलते थे कितना प्यार होता था अब घर में दो भाई हैं दो कमरों में भी गुजारा नहीं होता प्यार से बलू सिरी पहले संतोग था सबर था अब दृष्चना की आग लगी होई है प्यार से बलू सिरी माराज जी ने कह ये तो एक की जगा सुलकणिये साथ लिखे गए आज के कहने लिगी माराज जी लोड़ी सत्ना दी सी जरूरती साथ की थी काम धंदा बहुत है ना तो साथों को काम पे लगा दूँगी प्यार से बलू सिरी तो शुक्राना करने फिर जब बचे हुए लेके आई शुक्राना कर रही है तक गुरुदेव बाणी में कहते हैं गुरु अमरदास जी भावना वाला कभी भी गुरुनान के दर से खाली नहीं जाएगा अपने सत्गुरु के दर से कभी खाली नहीं जाएगा अपने सत्गुरु के अंदर परमेश्वर जैसी निष्टा रखोगे भावना के उपर फल मिलते हैं प्यार से बोलो सिरी क्या नाहीं घर तेरे क्या नाहीं घर तेरे साचे साहबा सारे मिलके बोलो समाप्ती है क्या नाहीं घर तेरे शीरी घर क्रिशन थे आए जिस बिट्थे साब दुख जाए एक बहादर सिमरिये घर नो नित्यावे थाए सब थाई गोए सहाए सीरी घर क्रिशन थे आए सीरी घर क्रिशन थे आए क्रिशन थे आए